इधर Madhya Pradesh में बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि ने चिंता बढ़ा दी है। फसलों को नुकसान पहुंचा है। अगले तीन दिन तेज बारिश और ओले गिरने की आशंका भी जताई गई है। आज भी तेज हवाओं के साथ बारिश की चेतावनी मौसम विभाग ने जताई है। एमपी के कई जगहों पर फसल काटने की तैयारी की जा रही थी और बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि ने किसानों की खड़ी फसल को काफी नुकसान पहुंचाया है। गेहूं, चना, मसूर सहित रबी की फसलें प्रभावित हुई हैं और ओलावृष्टि पर सीएम शिवराज सिंह चौहान ने भी ट्वीट किया है और ट्वीट कर उन्होंने लिखा कि किसान भाई बहन चिंता न करें, मामा शिवराज आपके साथ है, फसलों के नुकसान का जल्द सर्वे किया जाएगा। तो सीएम शिवराज सिंह चौहान ने भी ट्वीट किया है।
Madhyapradesh में बेमौसम की मार अब किसानों पर पड़ रही है। आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरीके से लगातार जो बेमौसम बारिश, तेज हवाएं और ओलावृष्टि हुई, उसके चलते कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा नुकसान किसानों को उठाना पड़ रहा है। गेहूं की फसल पकने को है, चने की फसल की बात हो, सरसों की बात हो, तमाम फसलें अब लगभग कटने के लिए तैयार हैं, लेकिन उसके बीच जिस तरीके से तेज आंधी और ओलावृष्टि हुई उसके चलते तमाम जो फसल है वो आड़ी हुई नजर आ रही। खासतौर से खेत की बात हम करें तो जिस खेत तस्वीरें आप देख रहे हैं उसमें स्पष्ट तौर पर लगभग फसल पक चुकी है, लेकिन तेज आंधी और तूफान के चलते जो फंसी जो पकी हुई बालें हैं वो गिरकर जमीन पर आ चुकी हैं। आप देख सकते हैं ये जो गेहूं के दाने हैं ये नीचे गिर रहे हैं, क्योंकि धीरे-धीरे जिस तरीके से तेज हवाओं ने कल रफ्तार पकड़ी उसके चलते लगातार पूरा खेत आपको समझ नजर आ रहा होगा कि किस तरीके से फसल आड़ी हो चुकी है। और यही कारण है कि किसान जो है वो अब चिंतित नजर आ रहे हैं। हालांकि सरकार का कहना है कि चिंता की बात नहीं है, सरकार जल्द ही फसलों के जो नुकसान हुआ है उसका सर्वे कराएगी और किसानों को राहत देगी, लेकिन कहीं ना कहीं किसानों के माथे पर अभी भी चिंता की लकीरें हैं कि आखिर यदि बेमौसम बारिश होगी, इस तरीके का मौसम होगा तो उनकी फसलें जो हैं वो खेत में ही खराब होती नजर आएंगी। अब देखना ही होगा कि किस तरीके से मौसम आने वाला मौसम रहता है और सरकार किसानों की कितनी मदद कर पाती है। अश्विनी सिंह के साथ सूरज शर्मा, बंसल न्यूज, भोपाल।